Good evening friends, welcome to the my channel Electronics Hacker. This is Kaushal Maurya and I hope you are very well, safe and sound. So दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे basic difference between the pulse radar and continuous wave radar. तो दोस्तों देखेंगे हम कि आपका जो पल्स रडार होता है वो किस तरह से Continuous Wave RADAR से डिफर करता है और इसके क्या-क्या बेसिक डिफरेंस हैं, इस वीडियो में हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे आपका पल्स रडार है एंड राइट हैंड साइड पे आपका Continuous Wave RADAR है। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। अ, पहला डिफरेंस जो होता है कि पल्स रडार में in this system the pulse modulated signal are used for the transmission. दोस्तों जो पल्स रडार आपका होता है इसमें जो आपके सिग्नल्स यूज़ किए जाते हैं जो कि ट्रांसमिट करता है हमारा ट्रांसमिटिंग एंटीना रडार का, वो सिग्नल आपके पल्स के फॉर्म में होते हैं। पल्स के फॉर्म के मतलब का है कि आपके ये होते हैं किसी भी स्क्वायर वेव के जो है, अ, सिग्नल होते हैं और जो कि मॉड्यूलेटेड सिग्नल होते हैं। इसका मतलब है इन सारे सिग्नलों को मॉड्यूलेशन किया जाता है और मॉड्यूलेशन करने के बाद इनको भेजा जाता है ट्रांसमिशन के लिए। इसके अलावा Continuous Wave RADAR में, इसके उल्टे Continuous Wave RADAR में जो, जो हम सिग्नल को भेजते हैं वो सिग्नल हमारा कॉन्टिन्यूअस सिग्नल होता है। दोस्तों कंटिन्यूअस सिग्नल का यहाँ पर मतलब है साइनोसॉइडल वेव। पल्स रडार में हम स्क्वायर वेव भेजते थे, यहाँ पर हम साइनोसॉइडल साइन वेव भेज रहे हैं। और यह सिग्नल हमारा कोई ज़रूरी नहीं है कि यह मॉड्यूलेटेड हो या अनमॉड्यूलेटेड हो, ये ज़रूरी नहीं कि मॉड्यूलेशन करके ही हम भेजें। हो सकता है हम बिना मॉड्यूलेशन करने ही भे-, करके ही भेजना चाहते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कॉन्टिन्यूअस में हम ऐसा भी भेजते हैं। तो दिस सिस्टम यूजेस मॉड्यूलेटेड और unmodulated continuous signal from the transmission. जैसा कि पल्स रडार ने मॉड्यूलेटेड पल्स सिग्नल का यूज़ किया, इसके उल्टा Continuous Wave RADAR ने कॉन्टिन्यूअस, अनमॉड्यूलेटेड और मॉड्यूलेटेड दोनों प्रकार के सिग्नलों का यूज़ करता है, लेकिन वो सारे सिग्नल कॉन्टिन्यूअस होते हैं। दोस्तों सेकंड डिफरेंस, अ, डिफरेंस की बात करेंगे कि सेकंड डिफरेंस क्या होता है कि आपका जो पल्स रडार होता है उसमें डुप्लेक्सर स्विच का यूज़ किया जाता है। दोस्तों डुप्लेक्सर स्विच का यूज़ क्यों किया जाता है कि जो डुप्लेक्सर स्विच होता है वो आपको इनेबल करता है कि आप एक ही एंटीना से ट्रांसमिशन और रिसेप्शन दोनों कर लीजिए। लेकिन इसके उल्टे जो आपका Continuous Wave RADAR है वहाँ पर डुप्लेक्सर नहीं होता, वहाँ दो अलग-अलग एंटीना का यूज होता है और वहाँ पर सर्कुलेटर यूज किए जाते हैं। सर्कुलेटर का उपयोग दोनों एंटीनाज को एक बार इस पे शिफ्ट करने के लिए और एक बार उस पे शिफ्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है, सर्कुलेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो अगर हम बात करेंगे पल्स रडार में, तो पल्स रडार में duplexer is used to use common antenna for transmission and reception. जो डुप्लेक्सर होता है वो यूज़ किया जाता है डुप्लेक्सर स्विच कि आपको कॉमन एंटीना यूज़ किया जाके एक ही एंटीना से आप ट्रांसमिशन और रिसेप्शन दोनों यूज़ कर ले। इसके उल्टे हम Continuous Wave RADAR में देखते हैं कि सर्कुलेटर इज यूज्ड और सेपरेट एंटीनास। तो ये जो आपका सर्कुलेटर होता है ये यूज़ किया जाता है, या तो आपके सेपरेट एंटीना यूज़ किए जाते हैं ट्रांसमिशन और रिसेप्शन के लिए, या तो सर्कुलेटर का यूज होता है या तो दो अलग-अलग एंटीना यूज़ किए जाते हैं, एक ट्रांसमीटर के लिए और एक रिसीवर के लिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए तीसरा डिफरेंस देखते हैं। तीसरा डिफरेंस है पल्स रडार में। पल्स रडार में है कि it can indicates the range of the target. तो जो पल्स रडार आपका होता है ये आपके टारगेट को इंडिकेट कर देता है, लेकिन जो आपका सिंपल कंटिन्यूअस वेव रडार होता है कांट इंडिकेट द रेंज. तो ये जो आपका सिंपल कंटिन्यूअस वेव रडार होता है ये रेंज को कभी भी निर्धारित नहीं करता, इंडिकेट नहीं करता, जबकि पल्स रडार आपका रेंज को इंडिकेट कर देता है। दोस्तों फोर्थ डिफरेंस है कि the echo power received is useful for the indicating device. Pulse radar की जो इको पावर रिसीव की जाती है वह इंडिकेटिंग डिवाइस के लिए यूजफुल होती है। किसमें? पल्स रडार में। यहीं इसके उल्टा कंटिन्यूअस वेव रडार में जो डॉपलर फ्रिक्वेंसी शिफ्ट होती है इको सिग्नल की, वह यूजफुल होती है इंडिकेशन डिवाइसेस के लिए। इंडिकेशन डिवाइसेस का तात्पर्य यहाँ दोस्तों वीडियो डिस्प्ले के लिए है, जो पीपीआई डिस्प्ले होते हैं, पल्स पावर पोजीशन, और सारे जो सीआरटी ट्यूब भी यूज़ किए जाते हैं। तो ये सारे जो आपके इंडिकेशन डिवाइसेस होते हैं, इन सारे डिवाइसेस के लिए आपका कंटिन्यूअस वेव रडार में जो इको का जो डॉपलर फ्रीक्वेंसी शिफ्ट होता है वो यूज़फुल होता है, क्योंकि जो हम जहाँ पर हम कंटिन्यूअस वेव सिग्नल का यूज़ करते हैं वहाँ पर हम सिग्नल को बराबर भेजते रहते हैं, हम आने वाले सिग्नल का इंतजार नहीं करते, क्योंकि हम दो एंटीना यूज़ कर रहे हैं, एक से हम ट्रांसमिट करते हैं, एक से रिसीविंग करते हैं। लेकिन इसको उल्टा जो पल्स रडार होता है उसमें हम एक ही एंटीना का यूज़ करते हैं, तो एक बार जब हम पल्स को भेज देते हैं तब तक दूसरी पल्स नहीं भेजते हैं जब तक वो भेजी हुई पल्स इको के फॉर्म में हमारे पास फिर से वापस नहीं आ जाती है। तो इस वजह से तो यहाँ वहाँ पर जो हमारा इको होता था वह यूज़फुल होता था इंडिकेशन डिवाइस के लिए पल्स में, और कॉन्टिन्यूस वेव में जो डॉपलर फ्रीक्वेंसी शिफ्ट हो रही है वो हमारी यूज़फुल होगी इंडिकेशन डिवाइस के लिए। चलिए तो दोस्तों फिफ्थ डिफरेंस देखते हैं हम। फिफ्थ डिफरेंस है कि पल्स रडार के लिए pulse radar requires comparatively high transmitting power. जो पल्स रडार होता है उसको अब ट्रांसमिटिंग पावर, बहुत ज़्यादा ट्रांसमिटिंग पावर की आवश्यकता होती है, लेकिन उसके उल्टा जो आपका कंटिन्यूअस वेव रडार होता है उसको लोअर ट्रांसमिटिंग पावर की आवश्यकता होती है, इसको ज़्यादा पावर ओवर का आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट है दोस्तों सिक्स डिफरेंस इसका है कि the circuit used in this system is comparatively complicated. जो पल्स रडार सिस्टम में, पल्स रडार में जो सर्किटरी यूज़ की जाती है वो कंपैरेटिवली कॉम्प्लिकेटेड होती है, वो जटिल होती है। लेकिन इसके उल्टा जो आपका कंटिन्यूअस वेव रडार में यूज़ की जाती है सर्किटरी वो सिंपलर होती है, बहुत सिंपल सी सर्किटरी उसमें यूज़ की जाती है। ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट हम बात करते हैं सातवें डिफरेंस की। तो सातवां डिफरेंस क्या होता है कि द परफॉर्मेंस, हाँ दोस्तों, तो सातवां डिफरेंस जो आपका होता है होता है the performance of is sometime is affected by the stationary target. तो दोस्तों जो पल्स रडार होता है इसका जो परफॉर्मेंस होता है, यदि कोई आपका स्टेशनरी टारगेट है, कहने का मतलब कोई रुका हुआ टारगेट है, तो वो उसके कारण जो है अफेक्टेड हो जाता, मतलब प्रभावित हो जाता है, इसमें जो है डिफ्लेक्शन आ जाते हैं, आपका जो परफॉर्मेंस होता है वो ख़राब हो जाता है पल्स रडार का। लेकिन इसके उल्टा कंटिन्यूस वेव रडार में जो आपका परफॉर्मेंस होता है वो स्टेशनरी टारगेट से अनअफेक्टेड होता है, मतलब जो कि रुका हुआ टारगेट है उससे कोई प्रॉब्लम इसको नहीं होगी, कोई भी इसका परफॉर्मेंस अनअफेक्टेड नहीं होगा। चलिए दोस्तों आठवां आठवां डिफरेंस हम देखते हैं, it can operate down to zero range. तो जो आपका पल्स रडार है यह ऑपरेट करता है डाउन टू जीरो रेंज में, डाउन टू जीरो रेंज में पल्स रडार आपका ऑपरेट करता है। और इसके उल्टा continuous wave radar because of receiver is on all time. देखिए जो है हम कॉन्टिन्यूस वेव रडार में दो एंटीना यूज़ करते हैं, एक ट्रांसमिटिंग एंटीना एक रिसीविंग एंटीना। इस वजह से वहाँ रिसीवर एक ट्रांसमिटिंग एंटीना हमेशा कॉन्टिन्यूस वेव ट्रांसमिट करता रहता है और जो रिसीविंग एंटीना है हमेशा कॉन्टिन्यूस वेव का फॉर्म में जो इको आ रही है उसको रिसीव कर रहा है। तो इसी वजह से रिसीवर हमारा हमेशा ऑन होता है, तो it can operate down to zero range. तो यह भी जो है ऑपरेट करता है डाउन टू जीरो रेंज में। और इसके उल्टा जो पल्स रडार है ये नहीं कर पाता है, not operate down to zero range, यह डाउन टू जीरो रेट में रेंज में नहीं ऑपरेट कर पाता है। तो चलिए दोस्तों नौवां डिफरेंस हम देख लेते हैं। नौवां डिफरेंस क्या होता है कि पल्स रडार में the possible R max is higher. तो जो पल्स रडार का पॉसिबल आर मैक्स होता है ये हायर होता है और कंटिन्यूस वेव रडार का जो पॉसिबल आर मैक्स होता है ये लोअर होता है। तो दोस्तों दसवां डिफरेंस इनका है कि पल्स रडार का performance is not affected by presence of number of target. देखिए अगर कई सारे टारगेट आ गए, एक से ज़्यादा टारगेट आ गए, नंबर ऑफ टारगेट आ गए, तो इनका परफॉर्मेंस कोई भी अफेक्टेड नहीं होता, कोई भी प्रभावित नहीं होता है पल्स रडार का परफॉर्मेंस। लेकिन the system gets confused by the presence of large number of target. लेकिन जो कॉन्टिन्यूस वेव का सिस्टम होता है, कॉन्टिन्यूस रडार का, कॉन्टिन्यूस वेव रडार का जो सिस्टम होता है आपका, ये सिस्टम आपका कंफ्यूज हो जाता है अगर एक से ज़्यादा प्रेजेंस ऑफ टारगेट जो है, एक से ज़्यादा अगर टारगेट इसके सामने आ जाते हैं तो ये कंफ्यूज हो जाता है जो आपका होता है कॉन्टिन्यूस वेव रडार। तो दोस्तों चलिए ग्यारहवां डिफरेंस हम देख लेते हैं कॉन्टिन्यूस वेव रडार और पल्स वेव रडार का। तो ग्यारहवां डिफरेंस है दोस्तों कि practically pulse radar system is used more. तो जो प्रैक्टिकली बात की जाए तो आपका जो पल्स रडार है ये बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसकी इफिशियंसी यही है कि इसमें एक एंटीना यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इसके कारण जो है इसका जो है क्या कहते हैं स्ट्रक्चर बहुत कम हो जाता है, तो इस वजह से इसको यूज़ किया जाता है। थोड़ा कॉम्प्लेक्स ज़रूर होता है इसका स्ट्रक्चर, लेकिन जो है क्या कहते हैं कि यूज़ कॉमनली ज़्यादा किया जाता है। लेकिन इसके उल्टा जो कॉन्टिन्यूस वेव रडार है are use some application only. जो कॉन्टिन्यूस वेव रडार है ये कुछ ही एप्लीकेशंस में ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जैसे अ, क्योंकि so comparatively has less application, तो इसके जो एप्लीकेशंस हैं वो लेस हैं, कम हैं। तो चलिए एप्लीकेशंस की बात हुई तो एप्लीकेशन जान लेते हैं। सबसे पहले पल्स रडार के one of the such example of radar की mapping of the airport area. अगर आपको एयरपोर्ट एरिया की मैपिंग करनी है तो उसके लिए कौन सा रडार यूज़ किया जाता है, तो उसके लिए पल्स रडार का यूज़ किया जाता है। और application is the aircraft navigation for the speed measurement. Aircraft navigation के लिए स्पीड मेजरमेंट का काम कॉन्टिन्यूस वेव रडार करता है। कॉन्टिन्यूस वेव रडार से आपका स्पीड ऑफ मेजरमेंट किया जाता है एयरपोर्ट एयरक्राफ्ट नेविगेशन के। तो दोस्तों ये रहे आपके बारह डिफरेंस पल्स रडार और कॉन्टिन्यूस वेव रडार के बीच में। तो आई होप आपको ये डिफरेंस अच्छे लगे होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you very much for watching the video.